रोजाना रासी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जै मातादी श्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में या समय जिनका भी बड़ी है या फिर मेरेज नवर्शरी है उन्हें हमारी और से धेर सारी सुब काम नाएं आप दिन दुगूनी राच्चोगूनी तरकी करें आईए यहां जानती है किस राच्ची के जातकों को लाब होगा और किनहें मिलेगी खुश खबरी आज भगवान श्री बिश्नुजी की कृफ़ा किन राच्ची जातकों पर होगी और कैसा रहेगा आज का दिन आईए यहां जानती है गुरुवार 24 जून 2021 को आपका देनिक राच्ची फल कैसा रहेगा किनहें मिलेगी सफलता और कौन से जातक रहेगी दिक्कत में आईए यहां जानती है चलिए भीडियो शुरू करते हैं देनिक पंचांग से 24 जून 2021 दिन आज गुरुवार का है और जेश्ट मास की सुकल पगस की पुर्णिमा तिथी बन रही है यहां रातरी की 12 बसकर 9 मिनट तक चलेगा और इसके उपरान प्रती पदा तिथी प्रारम हो जाएगी नक्षद रहेगी जेश्टा यहां सुब है की 9 बसकर 11 मिनट तक चलेगा और इसके उपरान बूल नक्षद प्रारम हो जाएगी योगी की बात करें तो सुब नामक योग बन रही है यहाँ सुब है कि 6 बज कर 6 मिनट तक चलेगा और इसके उपरान सुकली योग प्रारम हो जाएगी आज का सूरी उदे का समय यहाँ सुब है कि 5 बज कर 40 मिनट पर होगा और सुरियास्त होगा ठीक साम की 7 बज कर 11 मिनट पर सुरी रासी रहेगा मेथोन रासी पर और चंद्रमा आज ब्रिश्चिक रासी इसके उपरान धनू रासी पर गोचर कर रहे है जो कि ठीक सुब है कि 9 बज कर 11 मिनट तक चलेगा अर्थात आज का दिन का सुब समय यहाँ दो पहर के 12 बज कर 2 मिनट चलेकर ठीक 12 बज कर 56 मिनट तक चलेगा आज का राहुकल का समय दो पहर के 2 बज कर 10 मिनट चलेकर ठीक 3 बज कर 50 मिनट तक चलेगा याद रखिएगा दोस्तों राहुकाल के समय किसी भी तरह के नए और सुब कारी की सुरुबात आप बिल्कुल भी ना करें अन्य था वीग नवाधाई आज सकती है अब बात करते ही आपके देनिक राशी कन्या राशी वाले जाटक हम आपको बताना चाहेंगी शितारे आज से आपके बता रहे हैं कि आज का दिन आपके लिए सामाने रहेगा और आज से आप कारोबार में बड़ा लाब हो सकता है हम आपको उता दें युवाओं को प्रतियोगी परिक्साओं में सफलता मिलेगी और और परिशित लोगों की वज़स से आपको कुछ नुक्सान हो सकता है इसलिए अंजान लोगों से दोरे बना के रखें किसी से विवाद होने की आसंका है और नकरात्मक सोच आपका बढ़ सकता है आर्थिक इस्तिति को लेकर आप परिशान हो सकते हैं अज के दिन छात्रों को ज्यादा महनत करने होगे छात्र वर्ग जितनी ज्यादा महनत करेंगी सफलता उतने ही बड़ी आपको मिलेगी और जीवन शाथी का सयोग मिलेगा और आज आप किसी भी परकार का जोखिम नोले जोखिम से आज आपको बचना होगा हम आपको बता दे आपके परिवार के किसी सदर्च से मतभेध हो सकता है और खान-पान को लेकर आप लापरवाही ना करें अन्यथा सेहत आपका विगड़ सकता है हम आपको बता दे आज आप यात्रा पर जा सकती है लेकिन उसके लिए वाहंट साफधानी से चलाएं अनिता दुर घटनाएं हो सकती है कन्यारासी वाले जया तक हम आपको बताना साहेंगे पैसो के मामले में आज का दिन आपके लिए अच्छे परिणाम देगा और आपकी आर्थिक इस्तिती में बड़ा सुधार हो सकता है अगर आप व्याफार करते हैं तो आज का दिन आपके लिए काफी भागी साली रहेगा हम आपको बता दिन आज आपको कम मेहनत में ही अच्छी सफलता मिल सकती है हम आपको बता दें आपका व्यापार तेजी से आगे बढ़ेगा और नौकरी पैसा लोगों को कड़ी महनत करने की सला दी जाती है देखिए महनत से ही आप आगे बढ़ सकती है हम आपको बता दें आज आपके बोश का रवया आपके प्रती ठीक नहीं रहेगा इसलिए आपको सतरक रहने की जरूवत है और वानी पड़ सयम रखना होगा हम आपको बता दें बहतर होगा कि आप अपने धैरी से काम ले और काम के प्रती लापरवाही बिलकुल ना करें हम आपको बता दें आपके नेजी जीवन में सुक सांती बनी रहेगी और आपको अपने घर के सभी सदस्यों का सयोग प्राप्त होगा हम आपको बता दें बड़ी बहन के साथ आपके संबंद मजबुद होगे अगर आप साधी सुदा हैं तो आज आपके विवाहिक जीवन में खुब सुरत मोड आ सकता है लेकिन उसके लिए अपने धैरी से काम लें ये आपके लिए जरूरी है और जीवन साथी के साथ आपका भावनात्मक लगाव बढ़ेगा हम आपको बता दें स्वास्त की दृष्टी से दिन अनुकुल रहेगा और मन में सांती का अनुभव करेगी आज आपका सुबरंग महरून है और भाग्यंग 19 है अगर आप भगवान विश्णु जी का सीधा आश्यरवात प्राप्त करना चाहती है तो वीडियो को अभी लाइक कर दें और सच्चे मनशिक कमेंट बॉक्स में जय विश्णु देव जरूर लिख दें धन्यवाद आपका दिन सुबरे